जैसे इस वक्त हमारे साथ दो मेहमान जुड़ रहे हैं इसके ऊपर कृष्णा हेगड़े हैं जो कि शिंदे गुट से हैं, जो कि शिवसेना के शिवसेना असली शिवसेना उसी को माना जा रहा है और जैसा Election Commission ने भी कहा है। और दूसरे हमारे साथ जुड़ रहे हैं संजय गुप्ता जो नेता हैं शिवसेना उद्धव गुट से। तो संजय गुप्ता जुड़ेंगे, अभी जुड़े नहीं हैं, पर कृष्णा हेगड़े जी आपसे मैं शुरुआत करना चाहती हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने जो आज कहा, आपके पास नाम और निशान तो अभी हैं, Election Commission के फैसले को बरकरार रखा है, लेकिन साथ ही जवाब भी मांगा गया है इस शिंदे गुट से और Election Commission से भी। तो इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? आप लोगों के लिए ये राहत है और वैसे जवाब भी अभी देना है दो हफ्ते में।
नगमा जी, पहले तो मैं कहूं कि हम शिंदे गुट नहीं है, हम शिवसेना है और सिर्फ एक ही शिवसेना है दे, देश में।
जी, इसी की लड़ाई अभी चल रही है सुप्रीम कोर्ट में। हेगड़े साहब
नहीं, वो तय हो गया <laughs> वो तय हो गया। और दूसरी बात यह है कि जैसे हमारे प्रमुख और सम्मान्य नेता श्री एकनाथ राव जी शिंदे, जो महाराष्ट्र के आदरणीय मुख्यमंत्री भी है, उन्होंने कहा कि हमें ना कोई उनकी पूंजी चाहिए, ना कोई उनका प्रॉपर्टी चाहिए। हमें जो आज मिला है वो बाला साहेब की आइडियोलॉजी हमें मिला है, बाला साहेब का आशीर्वाद हमें मिला है, हमारे लिए वही बहुत कुछ है। और बाला साहेब की जो हिंदुत्व की आइडियोलॉजी उद्धव जी ने जो छोड़ा था और राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस के साथ उन्होंने हाथ मिलाया था, वो लेकर, बाला साहेब की आइडियोलॉजी लेकर, बाला साहेब का आशीर्वाद लेकर हम महाराष्ट्र की जनता के बीच में जाएंगे।
जी, हेगड़े साहब, क्या बाला साहब की विचारधारा और बाला साहब के आशीर्वाद से संतुष्ट हैं आप लोग, या आपको आगे भी कुछ चाहिए?
बिल्कुल, ये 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 ही
क्योंकि पहले तो ये कहा था शिंदे जी ने, लेकिन उसके बाद जिस तरह से दफ्तरों पे अधिकार आपके गुट ने लिया, उससे लग रहा है कि सिर्फ आशीर्वाद या विचारधारा से संतुष्ट नहीं है।
नगमा जी, हमने एक भी शाखा के ऊपर या एक भी उनके ऑफिस पे कोई अधिकार नहीं जमाया। अगर हमने अधिकार हमारा जमाया, वो जो हमारी आ, नहीं संस, हाँ, क्योंकि हम बिल्कुल वो वो गवर्नमेंट ने दिया क्योंकि हम शिवसेना है और गवर्नमेंट ने हमें शिवसेना जो ऑफिस है वो दिया है, पार्लियामेंट में भी दिया है और विधान भवन में भी दिया है।
पर संसद भवन में कमरा अलॉट हुआ आपको शिवसेना का, विधानसभा में आपको वो दफ्तर मिला जो शिवसेना का था,
और वहां पर हमारे जो नेता है वहां बैठते हैं, क्योंकि सचमुच भी लोक संख्या हमारे पास ज्यादा है। Election Commission ने भी कहा था कि हम ही शिवसेना है और उसके ऊपर सम्मान्य सुप्रीम कोर्ट ने भी आज फिर से एक मोहर लगा दिया कि शिवसेना हम ही है।
ठीक है जी, हम्म हम्म नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने फैसले को बरकरार रखा है, लेकिन दो हफ्ते में जवाब मांगा और इस पर सुनवाई भी होगी। तो संजय गुप्ता जी हमारे साथ जुड़ गए हैं जो कि उद्धव गुट से हैं। कृष्णा हेगड़े कह रहे हैं कि हम किसी गुट से नहीं है, हम ही शिवसेना है, पर दरअसल संजय गुप्ता जी लड़ाई तो इसी बात की आप लोग ये मानने के लिए तैयार नहीं है। तो जब Election Commission ने भी कहा और शिवसेना ने भी अभी, माफ कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने भी इस फैसले को बरकरार ही रखा है, तो ये अब क्या आप मानेंगे नहीं कि शिवसेना जो है वो कृष्णा हेगड़े साहब जिस गुट को का प्रतिनिधित्व यहाँ कर रहे हैं, वो मानते हैं कि शिवसेना तो वही है, ये कोई गुट नहीं है शिंदे गुट, उनके पास बहुमत है हर तरह से। संजय गुप्ता जी।
एक बार जवाब आप दोबारा पूछ लीजिए क्योंकि थोड़ा सा नेटवर्क की
जी, आपको अब आवाज आ रही है?
हाँ, मेरे को आवाज़ आ रही है।
ठीक है, मैं आपसे बस यही पूछ रही थी प्रतिक्रिया आपकी। कृष्णा हेगड़े जी को मैंने अभी कहा, उनका परिचय दिया कि वो शिवसेना के नेता हैं उद्धव गुट से, उन्होंने कहा, माफ कीजिएगा शिंदे गुट से, तो उन्होंने कहा कि हम किसी गुट से नहीं है, हम ही शिवसेना है। पर इस बात को आप मानते हैं नहीं। वैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी आज इस फैसले को तो बरकरार ही रखा है Election Commission के, तो आपके लिए ये एक अच्छी खबर नहीं है।
अच्छी खबर तो है। देखिए, निर्वाचन आयोग ने जिस तरह से जो फैसला दिया है वो फैसला गलत इसलिए है क्योंकि हमारे देश के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज जो बनती हैं वो नॉमिनेटेड मेंबर्स के आधार पर बनती हैं, फाउंडर मेंबर्स के आधार पर बनती हैं। विधायकों और सांसदों के आधार पर सरकारें बनती हैं और गिरती हैं, मगर पॉलिटिकल पार्टियां नहीं। आज जिस तरह से उच्चतम न्यायालय ने जो हमारी एप्लीकेशन को रखा है उसमें दो महीने दो हफ्ते हफ्ते का टाइम दिया है, तो ठीक है, ये ये हमारे लिए एक खुशी वाली बात है।
लेकिन जी जी, पर सुप्रीम कोर्ट ने तो इस फैसले को बरकरार ही रखा है ना अभी। आपको तो वो उन्होंने तो कहा है कि जो ईसी ने कहा है वो अभी स्थिति बनी रहेगी, चाहे वो चुनाव चिन्ह हो चाहे वो नाम हो।
देखिए, ये एक बड़ा फैसला है जो माननीय उच्चतम न्यायालय ने करना है। इस पर बहुत से पहलुओं उस पर माननीय उच्चतम न्यायालय को न्यायालय को देखना होगा। उन सबको देखने के बाद ही वो अपना कोई डिसीजन दे पाएंगी। तो उस चीज़ों को देखने के लिए ही सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले को अपने पास पेंडिंग रखा है और इस पर अध्ययन करने के बाद गहनता से तभी अपना निर्णय देंगी। तो इसलिए ये मैटर है, इसमें किसी भी तरह की कोई हार नहीं है, कोई जीत नहीं है। ये फैसला भी माननीय उच्चतम न्यायालय में पेंडिंग है।
तो आप इसको एक बैलेंस, आप इसको एक संतुलित फैसले के रूप में देख रहे हैं, ना किसी की हार हुई है ना जीत हुई है इसमें। संजय जी
बिल्कुल, इसमें मान इसमें जो Election Commission ऑफ इंडिया ने जो अपना निर्णय दिया है उस पर अभी उच्चतम न्यायालय ने अपना निर्णय दे, दे, देना है और उच्चतम न्यायालय और Election Commission ने जो भी जिन पहलुओं के आधार पर इस निर्णय को दिया उन सभी पर अध्ययन करने के बाद ही माननीय उच्चतम न्यायालय को डिसीजन ले पाएगा। तो जो अठहत्तर पेज का निर्णय Election Commission ने लिया है उसको पढ़ने में, उसको जांचने में, परखने में थोड़ा समय तो उच्चतम न्यायालय को भी चाहिए। तो इसी चीज़ को देखते हुए
पर आप लोग, आप, आप लोगों की जो अपील थी उसको तो आ, सुप्रीम कोर्ट ने एडमिट किया है, लेकिन एक और जिस बात को आप लोग चाह रहे थे कि हो, आ, जैसे कि प्रॉपर्टी टेक ओवर है, बैंक खाते के टेक ओवर है, इन पर रोक लगे, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कोई रोक लगाई नहीं है। तो क्या आपको ये डर है कि ऐसा हो सकता है?
देखिए, इस पर रोक लगनी चाहिए थी और इस पर डिसीजन आना चाहिए था, लेकिन इसमें जिस तरह से उच्चतम न्यायालय ने जो समय अभी लिया है एक दो हफ्ते का, तो कोई बात नहीं, दो हफ्तों में तो क्या फर्क पड़ता है, दो हफ्तों में कोई चीज़ें इधर से उधर नहीं हो जाएंगी। तो अगर उच्चतम न्यायालय ने इस मामले में दो हफ्ते का समय लिया तो दो हफ्ते बाद से
नहीं, पर कपिल कपिल सिब्बल जो आपकी तरफ से इस पे बहस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि उन्हें डर ये है कि प्रॉपर्टी जो है और बैंक खाते हैं उन सब का टेक ओवर हो जाएगा।
देखिए, दो हफ्ते में तो मुझे नहीं लगता कि इन सब पर टेक ओवर हो जाए। हालांकि इस पर उच्चतम न्यायालय को अभी डिसीजन जल्दी लेना चाहिए था, उस पर अभी निर्णय आने के बाद हमारी पार्टी आला अधिकारी का निर्णय के आने के बाद आगे किस तरह के एप्लीकेशन।
संरक्षण मांगा था उन्होंने। जी। हम्म। हम्म हम्म। कृष्णा हेगड़े जी, ये डर बना हुआ है, लेकिन अभी यहाँ पर संजय गुप्ता जो भी कहें, ये डर बना हुआ। कपिल सिब्बल ने ये अपनी दलील रखी थी, संरक्षण की मांग की थी। आप कह रहे हैं कि लालच नहीं है और हम शिवसेना बाला साहब ठाकरे की जो विचारधारा है उसको लेकर ही खुश हैं, उनके आशीर्वाद से खुश हैं, पर ये ये डर जो है वो उद्धव गुट से लगातार जताया गया है।
देखिए, वो अपने जो दलील है सुप्रीम कोर्ट में उसमें उनकी जो साइड की साइड है वो तो रखेंगे ही, लेकिन हम ऑफिशियली कह रहे हैं कि हमको सिर्फ बाला साहेब की जो आइडियोलॉजी है और उनका आशीर्वाद है वो चाहिए, क्योंकि 2019 में या उसी से भी पहले 25 साल से लेके हिंदुत्व आइडियोलॉजी पर बीजेपी और शिवसेना साथ में लड़ी थी। 2019 में भी शिवसेना और बीजेपी साथ में लड़ी थी, लेकिन 2019 में उद्धव जी ने बीजेपी को छोड़कर राष्ट्रवादी कांग्रेस और कांग्रेस का दामन पकड़ा और उन्होंने आइडियोलॉजी जो है हिंदुत्व का वो छोड़ी, उन्होंने आइडियोलॉजी को डाइल्यूट किया।
पर जो पेरेंट पार्टी होती है, जो मूल पार्टी होती है, जैसा अभी संजय गुप्ता कह रहे थे कि पॉलिटिकल पार्टीज के नाम है, निशान है, वो उस आधार पे होते हैं, ये नहीं कि आपके साथ कितने विधायक चले गए।
और बहुत सारे जो लोग,
आप क्या कहेंगे इस पर संजय कृष्णा हेगड़े?
देखिए 76% ऑफ द वोट्स हमारे पास है, 75% ऑफ द जो पार्टी है वो हमारे पास है, एग्जीक्यूटिव मेंबर्स हमारे पास है, 10 स्टेट के प्रेसिडेंट ने हमको सपोर्ट दिया है, 11 लाख प्रतिज्ञा पत्र हमने Election Commission को प्रोसेस में सौंपा है, ड्यू प्रोसेस में, फॉलोइंग द ड्यू प्रोसेस. और जो हमारे जो नेता हैं, जो बाला साहेब के साथ उन्होंने पार्टी फाउंड किया, वो सब हमारे साथ है, आधा ठाकरे परिवार हमारे साथ है, तो इससे ज्यादा क्या चाहिए?
आधा ठाकरे परिवार आपके साथ है। सं...
बिल्कुल, बिंदु माधव ठाकरे जी जो बाला साहेब के सबसे बड़े लड़के हैं, उनके लड़के निहार ठाकरे हमारे पास है, उनके सेकंड लड़के जयदेव ठाकरे जी हमारे पास है, स्मिता ठाकरे जी हमारे साथ है, सब जो है वो हमारे साथ है।
संजय जी, आप इस पर प्रतिक्रिया देना चाहेंगे? आधा ठाकरे परिवार भी जो है वो शिंदे साहब के साथ है।
और पब्लिक डोमेन में सब शिंदे जी को सपोर्ट किए हैं।
देखिए, साहब ने अपनी विरासत उद्धव जी को दी थी। परिवार में तो बहुत लोग होते हैं, भाई होते हैं, दूसरे लोग भी होते हैं, मगर जो, जो जिन्होंने पार्टी को बनाया उन्होंने अपनी विरासत उद्धव जी को दी थी, किसी और को नहीं दी थी। तो जब उद्धव जी को दी थी और उद्धव जी के नेतृत्व में ही सभी ने चुनाव लड़ा था, जितने भी आज विधायक हैं, सांसद हैं, वो सभी उद्धव जी के नेतृत्व में ही चुनाव लड़े थे।
एक भी ऐसा आदमी आप मुझे बता दीजिए जो आज विधायक है या एमपी है जो उद्धव जी के नेतृत्व में ना लड़ा हो और बिना उद्धव जी के।
आप लोगों को आप लोगों को जाहिर है कि सुप्रीम कोर्ट से संविधान से उम्मीद है संजय गुप्ता जी अभी, और हम भी इंतजार करेंगे कि इसके दो हफ्ते का जो वक्त मिला है उसमें फिर उस पर सुनवाई भी होगी। लेकिन इस समय तुम ये कह सकते हैं कि मुसीबत जो है उद्धव कैंप की वो खत्म नहीं हुई है, भले ही जो आपने अपील की थी, पिटिशन दी थी, वो एक्सेप्ट कर लिया है सुप्रीम कोर्ट ने, एडमिट कर लिया है। धन्यवाद आप दोनों का, कृष्णा हेगड़े और संजय गुप्ता हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।